Hello friends, welcome back to the channel. मेरा नाम है रमेश और आप लोग देख रहे हो the knowledge race. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं historical monuments in J&K, जो कि एक मेजर पोर्शन कवर करता है general knowledge with reference to Jammu and Kashmir. Last year का जो पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम था उसमें भी इस पोर्शन से एक क्वेश्चन आया था, वो भी क्या क्वेश्चन था वो भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, हमारी एक पूरी सीरीज चल रही है general knowledge with reference to Jammu and Kashmir. नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी प्लेलिस्ट का लिंक हमने डाला हुआ है, उनमें से एक प्लेलिस्ट जो हमारी है J&K general knowledge की है, तो बाकी वाले वीडियोस भी जो अभी तक हमने अपलोड किए हैं तो वो आप वहां से देख सकते हो। साथ में आप हमें डिफरेंट सोशल नेटवर्किंग साइट के ऊपर लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी हम आपके एग्जाम के रिलेटेड डिफरेंट इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं और लेक्चर की PDF हमारे Telegram channel the knowledge race से एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगी। इनका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें, आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके लिए ये कंटेंट कितना हेल्पफुल है। तो फ्रेंड्स, हमारा जो आज का पहला टॉपिक है वो है Mubarak Mandi Palace जम्मू, और इसी पोर्शन से लास्ट ईयर जो है क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा गया था। तो ये Mubarak Mandi Palace की डिफरेंट अलग अलग एंगल से पिक्स जो है वो ली गई है। जो फ्रंट है, जो पूरा कम्प्लेक्स है, तो यहाँ पे एक बिल्डिंग नहीं है, अलग अलग बहुत सारी बिल्डिंग्स है, पूरा एक कम्प्लेक्स है। तो अभी जो है ये कहीं ना कहीं जो खंडर बन चुका है, टूट फूट गया है, तो सरकार की भी इसके ऊपर कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही है। अगर इसको इम्प्रूव करे तो ये एक टूरिस्ट के लिए अट्रैक्शन जो है जम्मू में जो बन सकता है। तो चलिए इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है उसको देखते हैं कि क्या इसके एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट्स है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसी पोर्शन से लास्ट ईयर क्या क्वेश्चन था जो पूछा गया था उसको भी लास्ट में डिस्कस करेंगे। आप इसको ध्यान से समझना और लास्ट में आप उसका आंसर खुद दे पाओगे। ये जो Mubarak Mandi Palace है ये रॉयल रेजिडेंस था डोगरा डायनेस्टी का। तो डोगरा डायनेस्टी आपको पता है कि महाराजा गुलाब सिंह जो 1846 से स्टार्ट हुई थी और 1947 तक जो लास्ट रूलर थे हरि सिंह, तब तक ये पूरी डायनेस्टी रही थी। इस डोगरा डायनेस्टी ने जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर राज किया था। और ये रॉयल रेजिडेंस था डोगरा डायनेस्टी का कब तक? 1925 तक। 1925 तक जो है ये डोगरा डायनेस्टी जो थी यहीं पे उनका रॉयल रेजिडेंस था, यहाँ पे वो रहते थे। और उसके बाद महाराजा हरि सिंह जो थे वो यहाँ से मूव हो गए थे और वो कहाँ पे चले गए थे? Hari Niwas Palace जो है वो वहाँ पे शिफ्ट कर गए थे 1925 में। तो यही स्टेटमेंट वहाँ एग्जाम में पूछी गई थी। और 1925 में वो न्यू पैलेस जो Hari Niwas Palace वहाँ पे चले गए थे। इसको भी हम नेक्स्ट जो है नेक्स्ट स्लाइड के अंदर डिस्कस करते हैं कि Hari Niwas Palace उसकी भी इंपॉर्टेंस क्या है।
और इसके साथ ही ये जो बिल्डिंग हमने देखी है, जो सबसे जो पुरानी बिल्डिंग इस कम्प्लेक्स की बनी हुई है, तो वो 1824 में ये बिल्डिंग बनी थी। और इस बिल्डिंग का जो स्टाइल है, जो डिज़ाइन इसका है, तो पूरा का पूरा जो डिज़ाइन इस कम्प्लेक्स का जो बनाया गया है, तो दो तीन चीज़ों को मिला के, एक तो यहाँ पे राजस्थानी आपको देखने को मिलेगा, यूरोपियन स्टाइल देखने को मिलेगा और मुगल जो है स्टाइल देखने को मिलेगा। तो राजस्थानी, यूरोपियन और मुगल आर्किटेक्चर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इस पूरे कम्प्लेक्स के अंदर। और इस कम्प्लेक्स को कहाँ पे बनाया गया था, ये जो है located in the heart of the old city of Jammu, वहाँ पे जो है। और इसके साथ में जो रिवर बहती है उस रिवर का नाम है रिवर तवी। तो ये भी बहुत बार इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि इसके पास से कौन सी रिवर बहती है, कहाँ पे जो बना हुआ है। तो ये इसके इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट हैं जो एग्जाम रिलेटेड इंपॉर्टेंट हैं, तो ये आपको याद रखने हैं। इसके साथ ही ये जो कम्प्लेक्स है कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल बिल्डिंग्स है, यहाँ पे एक बिल्डिंग नहीं है, बहुत सारी बिल्डिंग्स अलग अलग यहाँ पे हैं। और ये पूरा जो पैलेसेस है, यहाँ पे रॉयल कोर्ट है, रानी चारक पैलेस है, हवा महल है, पिंक पैलेस है और शीश महल है। जो डिफरेंट पैलेस जो है, डिफरेंट महल जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और क्या था यहाँ पे कि डोगरा आर्ट म्यूजियम, यहाँ पे एक म्यूजियम भी बनाया गया है जिसका नाम है डोगरा आर्ट म्यूजियम। और ये लोकेटेड कहाँ पे है, डोगरा आर्ट म्यूजियम जो है, जो आपको याद रखना है, इन सब महल जितने भी हमने पढ़े हैं यहाँ पे, तो वो पिंक हॉल में है। Pink hall where you can see a rich collection of old painting and miniature of the Jammu and Kangra. तो यहाँ पे आपको डिफरेंट जो कलेक्शन ऑफ पेंटिंग देखने को मिलेगा, जो छोटी छोटी पेंटिंग बनाई गई हैं जम्मू की है, कांगड़ा की, कांगड़ा आर्ट ऑफ पेंटिंग जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही gold painted bow and arrow जो है मुगल एम्पायर शाहजहां का, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है आपके एग्जाम के लिए कि gold painted bow and arrow ये कहाँ पे रखा गया है। तो जो डोगरा आर्ट म्यूजियम जो पिंक हॉल में यहीं पे इसको रखा गया है, और जो किसका है वो है मुगल एम्पायर शाहजहां का। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है, जो इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे इसके, तो यहाँ से ही इसके बाहर तो लगता नहीं है कि कोई ऐसा कोई पॉइंट पूछा जाएगा इस पूरे पैलेस को लेके एग्जाम में, अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स Amar Mahal Palace, जहाँ फिर जिसको Hari Niwas Palace के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो जो जम्मू में जैसे ही हम एंटर करते हैं तो एंट्रेंस पे ही जो बना हुआ है, जम्मू सिटी में जैसे ही हम एंटर करते हैं तो वहाँ पे एक साइड पे आपको जो पूरा महल देखने को मिलेगा। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जहाँ पे आपको जो चेयर दिख रही है, गोल्ड चेयर, गोल्ड थ्रोन जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो ये 120 किलोग्राम का है, 120 किलोग्राम का जो गोल्ड की चेयर है पूरी। और ये किसके लिए बनाई गई थी, जहाँ पे राजा जो थे बैठा करते थे अपने दरबार में, तो ये पूरी चेयर जो है उनके लिए बनवाई गई थी। तो आप देख सकते हो कि आजकल 10 ग्राम भी लगभग जो है 50,000 के आसपास गोल्ड आता है, तो कितनी ज़्यादा इस चेयर की कॉस्ट होगी। तो ये इस महल के अंदर आपको देखने को मिलता है। जो भी टूरिस्ट जहाँ पे देखने को जाते हैं तो वहाँ पे ईजिली इसको देख पाते हैं, जो मतलब दिखाने के लिए उसको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि इसको कोई देख नहीं सकता। तो जब भी आप यहाँ जाओगे तो इसको ज़रूर देख सकते हो। इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है उसको हम डिस्कस करते हैं। Amar Mahal Palace जो है फ्रेंड्स, ये जो Amar Mahal Palace है इसको बनवाया गया था महाराजा अमर सिंह के द्वारा। ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Amar Mahal Palace को किसने बनवाया था, तो नीचे 3-4 ऑप्शन दे देंगे। तो ये याद रखना है कि राजा अमर सिंह के द्वारा इसको बनाया गया था, और जो कि एक डोगरा किंग थे। और इसका भी डिज़ाइन जो है वो आपको फ्रेंच आर्किटेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा, फ्रेंच स्टैट्यू। तो जो फ्रेंच डिज़ाइन के ऊपर इसको बनाया गया है। और कंप्लीट जो महल किया था वो किया था 1890 को। कौन सा वाला? ये वाला पूरा महल जो है ये कंप्लीट हो गया था 1890 को पूरा जो महल कंप्लीट हो गया था बन के। नेक्स्ट जो है महारानी तारा देवी। महारानी तारा देवी जो थी वो वाइफ थी महाराजा हरि सिंह की, और महाराजा हरि सिंह जो थे लास्ट रूलर थे जम्मू एंड कश्मीर के। और ये जो बेटे थे ये किनके बेटे थे? महाराजा अमर सिंह के बेटे थे। तो अमर सिंह के द्वारा ये महल बनाया गया था। बाद में उनके बेटे जो है 1925 में यहाँ पे शिफ्ट हो गए थे। और ये टिल 1961 में हरि सिंह की डेथ हो गई थी। तो उनकी वाइफ जो थी महारानी तारा देवी वो इस महल में रही थी। कब तक? 1967 तक इस महल में वो रही थी। उसके बाद करण सिंह जो इनके बेटे थे महाराजा हरि सिंह के, और उनकी वाइफ जो थी जशो राज्य लक्ष्मी, इन्होंने इस पैलेस को कन्वर्ट कर दिया था म्यूजियम के अंदर। तो अब ये जो है पैलेस है पूरा का पूरा म्यूजियम है। और इस म्यूजियम की देख रेख कौन करता है? तो उस ट्रस्ट का नाम है हरि तारा चैरिटेबल ट्रस्ट। तो लिख सकते हो आप इसको अपने नॉलेज के लिए, हरि तारा चैरिटेबल ट्रस्ट जो है तो वो इसकी देख रेख जो है पूरे महल की अभी करती है। तो म्यूजियम जो है इसको इनाग्रेट कब किया गया था? तो इनाग्रेशन इसकी हुई थी 13 अप्रैल 1975 में इसकी इनाग्रेशन हुई। और इनाग्रेशन किनके द्वारा की गई थी? इंदिरा गांधी जो उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे, इनके द्वारा इनकी इनाग्रेशन की गई थी। और यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा? यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा वो पूरा एक गोल्ड थ्रोन वेट जिसका 120 किलोग्राम है। अभी हमने ये लास्ट में ही देखा, ये पूरा 120 किलो सोने की चेयर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इसके साथ ही पेंटिंग यहाँ पे जो है वो पहाड़ी पेंटिंग है, कांगड़ा पेंटिंग है, ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। और एक लाइब्रेरी है जिसमें लगभग 25,000 बुक्स जो है वो रखी गई हैं, और साथ में छोटे छोटे आर्ट कलेक्शन जो है और भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अगर रिवर की बात करें तो इस पैलेस के पास से ही जो रिवर निकलती है तो उसका भी तवी रिवर नाम है, तो वो भी आप याद रख लेना। वो भी कई बार कॉम्पिटिटिव में पूछा गया कि हरि निवास जो है, हरि पैलेस जो है, जहाँ अमर पैलेस के साथ से जो रिवर निकलती है तो उसका क्या नाम है, तो वो तवी रिवर है। तो अब हम देखते हैं कि लास्ट ईयर में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो क्या था।
ये क्वेश्चन नंबर 14 था, I think friends C set में था, तो देख लेना आप ये क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, जो पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में पूछा गया था, this magnificent palace served as the royal residence of the ruler of Dogra dynasty until 1925 and is one of the famous tourist attraction in Jammu. Identify the fort palaces from the following options. तो फोर्ट जो पैलेस जो आपने बताना था इन ऑप्शन में से वो कौन सा था। तो अभी हमने पढ़ा कि 1925 तक ये जो लोग थे ये कहाँ पे रहते थे, ये Mubarak Mandi में रहते थे और इसके बाद ये 1925 में शिफ्ट हो गए थे हरि निवास में। तो 1925 के बाद ये हरि निवास में रहे और बहु फोर्ट तो अखनूर फोर्ट इसका आंसर है नहीं। तो ये जो बाकी वाले जो दो तो हमने इस वीडियो में डिस्कस कर लिए और ये जो वाला बहु फोर्ट और अखनूर फोर्ट ये पूरी एक सीरीज चल रही है, तो आने वाले वीडियो जो है इन टॉपिक के ऊपर हम लोग बनाएंगे। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये कंटेंट आपके लिए कितना हेल्पफुल था। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।